हे दोस्तों, welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे methods of valuation, यानी Valuation को डिटरमाइन करने के लिए या Valuation कैलकुलेट करने के लिए कौन-कौन सी मेथड यूज की जाती है। इन मेथड को हम इस वीडियो के थ्रू डिटेल में समझेंगे, इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा कि इन मेथड की हेल्प से Valuation कैसे डिटरमाइन किया जाता है, उनकी क्या प्रोसीजर होती है और Valuation कैसे कैलकुलेट किया जाता है स्टेप बाय स्टेप। इन सभी को हम इस वीडियो के थ्रू डिटेल में समझेंगे, इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, तभी आपको ये सारी मेथड अच्छे से समझ में आएगी। तो Valuation क्या होता है मैं आपको ये ऑलरेडी बता चुका हूँ और इससे रिलेटेड मेथड मैं आपको सबसे फर्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो आज के इस वीडियो में हम क्या करेंगे, इन सारे मेथड को डिटेल में समझेंगे, जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सी मेथड में Valuation कैसे कैलकुलेट किया जाता है, उसका क्या प्रोसीजर होता है, ये सभी आपको समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं Valuation की कितनी मेथड्स होती है और फिर हम एक एक करके उन सभी मेथड को डिटेल में समझेंगे। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर हमें इन मेथड के अंदर ईयर परचेस नहीं गिवन होगा तो ईयर परचेस हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, उसे भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा इस वीडियो के एंड में। तो अभी हम इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं कि Valuation की कितनी मेथड्स होती है। जैसा कि मैं आपको मेरे फर्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि हमारे Valuation की कितनी मेथड होती है, सिक्स मेथड होती है। तो सिक्स मेथड कौन कौन सी थी? Rental method of valuation, direct comparison of the capital value, valuation based on profit, valuation based on cost, development method of valuation and depreciation method of valuation. तो ये मेनली सिक्स मेथड होती है Valuation को कैलकुलेट करने के लिए। तो अब हम इन सभी मेथड्स को डिटेल में समझेंगे। तो सबसे फर्स्ट मेथड हम कौन सी समझते हैं, rental method of valuation. तो जैसा कि आपको इसके नाम से समझ में आ रहा होगा कि इसमें जो हम Valuation कैलकुलेट करेंगे वो हम किसके बेसिस पे करेंगे, रेंट के बेसिस पे करेंगे। तो अब हम इस मेथड को समझ लेते हैं कि इसके अंदर हम Valuation कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो rental method of valuation तभी एप्लीकेबल होगी जब हमारे पास रेंट नोन होगा उस प्रॉपर्टी का, यानी हमारे रेंट से रिलेटेड कोई डाटा होगा, या अगर हमारे पास रेंट नोन नहीं है, अगर हमारे पास रेंट नोन नहीं है तो हम क्या उसे डिटरमाइन कर सकते हैं, यानी अगर उस प्रॉपर्टी का रेंट हमारे पास अवेलेबल है तभी हम इस मेथड का यूज करेंगे। तो इस मेथड में होता है क्या, सबसे पहले क्या करते हैं हम, जो हमारी प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी का जो ग्रोस रेंट रहता है उसमें से हम क्या करते हैं, सारे आउटगोइंग को डिडक्ट कर देते हैं। और जैसे हम सारे आउटगोइंग को डिडक्ट करेंगे तो हमें क्या मिलती है, नेट इनकम। तो नेट इनकम किसे बोलती है आपको पता ही है, जो हमारी ग्रोस इनकम रहती है उसमें से हम जैसे सारे आउटगोइंग को डिडक्ट करते हैं तो उस इनकम को क्या बोलते हैं, नेट इनकम। तो इसमें भी हमें क्या करना है, जितना भी हमारे ग्रोस रेंट रहेगा उसमें से हमें क्या करना है, आउटगोइंग को डिडक्ट करना है और उससे हमें क्या मिलेगा, नेट इनकम। और जैसे हमने नेट इनकम कैलकुलेट कर ली उसमें हमें क्या करना है, ईयर परचेस का मल्टीप्लाई करना है, जो कि आपको गिवन रहेगा एक सूटेबल रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ईयर परचेस आपको गिवन रहेगा, उस ईयर परचेस का आपको उसमें मल्टीप्लाई करना है। अगर आपको ईयर परचेस नहीं गिवन है न्यूमेरिकल में तो उसे हम कैसे कैलकुलेट करते हैं वो मैं आपको वीडियो के एंड में एक्सप्लेन करूंगा। और जैसे हमको नेट इनकम मिल गई और जो ईयर परचेस है हमारे पास एक सूटेबल रेट इंटरेस्ट पे अवेलेबल होगा उसका हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, उस प्रॉपर्टी का Valuation, और जिसे हम क्या बोल सकते हैं, कैपिटलाइज वैल्यू। तो आपको समझ में आ गया rental method of valuation की हेल्प से हम Valuation कैसे डिटरमाइन करते हैं, उसकी क्या प्रोसेस है।
सबसे पहले हम क्या करेंगे, नेट इनकम कैलकुलेट करेंगे। नेट इनकम कैसे कैलकुलेट होगी, जो हमारा ग्रोस रेंट रहेगा उसमें से हम क्या करेंगे, आउटगोइंग को डिडक्ट कर देंगे। तो नेट इनकम कैसे कैलकुलेट करते हैं उससे रिलेटेड फार्मूला मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। और जैसे ही हमने नेट इनकम कैलकुलेट कर ली उसके बाद हम क्या करते हैं, उसमें एक सूटेबल रेट ऑफ इंटरेस्ट पे हमें कुछ ईयर परचेस गिवन होगा, उसमें हम उस ईयर परचेस का मल्टीप्लाई कर देंगे। और जैसे हम उसमें ईयर परचेस का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, उस प्रॉपर्टी का Valuation, जिसे हम कैपिटलाइज वैल्यू भी बोल सकते हैं। तो ये आपको समझ में आ गई rental method of valuation. ये मेथड जब भी एप्लीकेबल होगी जब हमारे पास उस प्रॉपर्टी का रेंट नोन होगा या हम उस रेंट को डिटरमाइन कर सकते हैं, तभी ये मेथड वहाँ पे एप्लीकेबल होगी। तो आपको rental method of valuation समझ में आ गई। और rental method of valuation के लिए जो हमें फार्मूले रिक्वायर्ड थे उन दोनों फार्मूले को मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। और जो net income into year purchase वाला फार्मूला है ये आपको बहुत सारे मेथड्स में भी देखने मिलेगा सेम टू सेम। तो अब हम नेक्स्ट मेथड समझ लेते हैं। नेक्स्ट मेथड हमारी कौन सी है, direct comparison of the capital value. यानी इसके नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि जो हमारी Capital Value है उसको हम डायरेक्ट कंपेयर करेंगे। लेकिन इतना तो आपको समझ में आ गया, लेकिन डायरेक्ट कंपेयर कब करेंगे ये बात पे ज्यादा ध्यान देना है हमें। तो डायरेक्ट कंपेयर कब होगा, जब हमारे पास रेंटल वैल्यू अवेलेबल नहीं है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, जिस लोकेलिटी में हमारी प्रॉपर्टी है उसी टाइप की जो सिमिलर प्रॉपर्टी उस लोकेलिटी में अवेलेबल है तो उसकी जो Capital Value रहेगी उस प्रॉपर्टी की, उसके बेसिस पे हम जो हमारी प्रॉपर्टी है जिसकी रेंटल वैल्यू हमें नहीं पता है उसका Valuation करेंगे। तो इस मेथड को हम क्या बोलते हैं, direct comparison of the capital value. तो ये मेथड कब अप्लीकेबल होती है, जब हमारे पास उस प्रॉपर्टी की रेंटल वैल्यू अवेलेबल नहीं होती है, लेकिन हमारे पास कुछ एविडेंस होते हैं उस प्रॉपर्टी से रिलेटेड, उसकी सेल प्राइस वगैरह, ऐसे कुछ एविडेंस हमारे पास होते हैं। तो हम क्या करते हैं, उस प्रॉपर्टी की सिमिलर प्रॉपर्टी अगर उस लोकेलिटी में अवेलेबल है तो उसकी जो कैपिटलाइज वैल्यू रहेगी उस कैपिटलाइज वैल्यू को हम डायरेक्टली कंपेयर करेंगे इस प्रॉपर्टी से, और उस प्रॉपर्टी के बेसिस पे हम क्या करेंगे, उसका Valuation निकाल लेंगे। तो ये आपको समझ में आ गई direct comparison of capital value. तो इस मेथड की हेल्प से हम इस टाइप से Valuation डिटरमाइन करते हैं। तो ये मेथड आपको और अच्छे से और डिटेल में जब समझ में आएगी जब हम इससे रिलेटेड एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सोल्व करेंगे। तो इस वीडियो में हम जितने भी मेथड समझेंगे उन सभी मेथड से रिलेटेड मैं एक एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आपको समझाऊंगा मेरे आने वाले वीडियोस में। इसलिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल का आइकन प्रेस कर देना, जिससे कि जैसे मैं वो न्यूमेरिकल वाले वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उनकी नोटिफिकेशन मिल सके। तो आपको दोनों मेथड समझ में आ गई, रेंटल मेथड और कंपेरिजन मेथड। अब नेक्स्ट हम समझ लेते हैं valuation based on profit. तो जैसे ही आपको समझ में आ रहा है valuation based on profit, तो इसमें क्या होगा, जो हमारा Valuation अमाउंट आएगा वो हमारे कंस्ट्रक्शन अमाउंट से भी ज्यादा आ सकता है, क्योंकि इस मेथड का नेम क्या है, valuation based on profit. तो अब इस मेथड में होता क्या है, इस मेथड में हम कौन सी प्रॉपर्टी का Valuation करते हैं वो बात आपको ज्यादा ध्यान रखनी है। तो इस मेथड का यूज हम कब करते हैं, जब हमारी कोई बिगर बिल्डिंग रहती है, जैसे होटल हो गया, सिनेमा हॉल, मॉल्स हो गए, थिएटर्स हो गए। जब हम इन स्ट्रक्चर का Valuation करते हैं तो उस टाइम पे हम इस मेथड का यूज करते हैं। तो इस मेथड में हम क्या करते हैं, जिस बिल्डिंग स्ट्रक्चर का, जैसे हमें होटल का निकालना है या सिनेमा हॉल का निकालना है या कोई मॉल हो गया, उसका Valuation हमें निकालना है इस मेथड की हेल्प से, क्योंकि इन स्ट्रक्चर का Valuation हमेशा इस मेथड की हेल्प से निकाला जाता है।
तो हम क्या करेंगे, इन स्ट्रक्चर की टोटल ग्रॉस इनकम कैलकुलेट करेंगे, यानी इन स्ट्रक्चर से जितनी भी ग्रॉस इनकम आती होगी उसे हम कैलकुलेट करेंगे और उस ग्रॉस इनकम में से हम क्या करेंगे, जितने भी हमारे पॉसिबल एक्सपेंसेस आउटगोइंग्स रहेंगे उन्हें हम डिडक्ट कर देंगे उस ग्रॉस इनकम में से। और जैसे ही हम उस ग्रॉस इनकम में सारे एक्सपेंसेस और आउटगोइंग को डिडक्ट करेंगे तो हमें क्या मिलती है, नेट इनकम। और जैसे हमें नेट इनकम मिल गई तो उस नेट इनकम में हम किसका मल्टीप्लाई करेंगे, जिसे नेट Profit भी बोल सकते हैं हम, उसमें हम किसका मल्टीप्लाई करेंगे, ईयर परचेस का। तो जो ईयर परचेस रहेगा उसका कुछ सूटेबल रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको गिवन होगा, उसका हम उसमें जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगी, कैपिटलाइज वैल्यू, जिसे हम क्या बोलते हैं, Valuation ऑफ प्रॉपर्टी भी बोल सकते हैं। तो इस नेट इनकम में ईयर परचेस का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा Valuation ऑफ प्रॉपर्टी। लेकिन इस केस में होता क्या है, इस वाली मेथड में जो हमें Valuation का जो अमाउंट मिलेगा वो कई बार ज्यादा भी आ सकता है as compare to cost of construction के, इसलिए इस मेथड को Valuation based on Profit भी बोलते हैं। और एक बात और ध्यान रखना, इस मेथड का यूज हम कौन से टाइप की बिल्डिंग के Valuation के लिए करते हैं, hotel, mall, cinema hall, theatres, इस टाइप की बिल्डिंग के लिए हम इस मेथड का यूज करते हैं उनका Valuation कैलकुलेट करने के लिए। तो ये आपको समझ में आ गई ये वाली मेथड। इससे रिलेटेड हम एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सोल्व करेंगे जिससे कि आपको और अच्छे से ये वाली मेथड समझ में आ जाएगी। अब हमारी नेक्स्ट मेथड कौन सी थी उसे भी हम समझ लेते हैं। नेक्स्ट मेथड है हमारी Valuation based on Cost. तो Valuation based on Cost इसमें होता क्या है, इस मेथड के अंदर हम जो Valuation करते हैं वो Valuation किसके बेसिस पे किया जाता है, जो हमारे बिल्डिंग का एक्चुअल कॉस्ट है, जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट होता है या जो प्रॉपर्टी की वैल्यू होती है उसके बेसिस पे हम इसमें Valuation अप्लाई करते हैं। इस मेथड के अंदर हम जब भी Valuation करेंगे तो उसमें हम क्या करते हैं, Depreciation और ऑब्सोलेंस को अप्लाई करते हैं, यानी उसमें जो Depreciation आएगा उसे भी हम इसमें से डिडक्ट करेंगे, या जो ऑब्सोलेंस के कुछ पॉइंट आएंगे कि प्रॉपर्टी किस टाइप की, उसका शेप और साइज क्या है, उसका फैशन क्या है, उसके बेसिस पे हम उसका Valuation डिटरमाइन करेंगे। तो आपको समझ में आ गया Valuation based on Cost method में क्या होता है, जो हमारा बिल्डिंग या कोई प्रॉपर्टी है उसकी जो एक्चुअल कॉस्ट रहेगी या जो उसका कंस्ट्रक्शन कॉस्ट रहेगा या जो उस प्रॉपर्टी की वैल्यू रहेगी उसमें हम क्या करेंगे, Depreciation और ऑब्सोलेंस को भी अप्लाई करेंगे और उसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, उस प्रॉपर्टी का Valuation निकालेंगे। तो ये आपको समझ में आ गई valuation based on Cost method. तो ये मेथड आपको समझ में आ गई। अब हम नेक्स्ट मेथड समझ लेते हैं, Development Method of Valuation. तो ये जो मेथड होती है सबसे लेंथली मेथड होती है और इसे आप अच्छे से समझना, क्योंकि ये मेथड कब अप्लाई होती है, जब हमारी कोई प्रॉपर्टी है वो अंडर डेवलप स्टेज में है या पार्शियली डेवलप स्टेज में है या पार्शियली अंडर डेवलप स्टेज में है, यानी उसमें कुछ इंप्रूवमेंट चल रहा है, कुछ डेवलपमेंट हो रहा है उस प्रॉपर्टी में, तो उस टाइप की प्रॉपर्टी के लिए हम क्या करते हैं, Development Method of Valuation apply करते हैं। जैसे कि इस मेथड के नाम में लिखा हुआ है डेवलपमेंट मेथड, यानी जिस प्रॉपर्टी का डेवलपमेंट चल रहा हो वो अंडर डेवलप स्टेज में या पार्शियली डेवलप हो चुकी है, तो उस टाइप की प्रॉपर्टी के लिए हम इस मेथड का यूज करेंगे। तो इस मेथड में होता क्या है, जब हमारा कोई लैंड है जिसका साइज बहुत ही ज्यादा बड़ा है और हम क्या चाहते हैं उस लैंड को हम कुछ स्मॉल साइजेस के प्लॉट में डिवाइड कर दे। जैसे हम उस लैंड को कुछ स्मॉल साइजेस के प्लॉट में डिवाइड करेंगे तो वहां पे क्या होगी, एक कॉलोनी टाइप बनेगी। अब जब हम उस लैंड पे प्लॉट्स प्रोवाइड कर रहे हैं तो हमें वहां पे क्या प्रोवाइड करना पड़ेगा, रोड भी प्रोवाइड करने पड़ेंगे और जो एक्स्ट्रा चीजें रिक्वायर्ड होगी पब्लिक को वो भी हम वहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, जैसे पार्क हो गया या कोई अदर चीजें, वाटर टैंक, इनके लिए भी हम क्या करेंगे, वहाँ पे जगह छोड़ेंगे। तो ये मेथड जब भी अप्लाई होगी जब हमारी कोई प्रॉपर्टी अंडर डेवलप स्टेज में है और उस प्रॉपर्टी का साइज बहुत ही बड़ा है, तो उस केस में हम इस मेथड को अप्लाई करेंगे। तो इस केस में हम क्या करेंगे, जितने भी हमने प्लॉट कटआउट किए उस लैंड में उन सभी का हम सेलिंग प्राइस कैलकुलेट कर लेंगे। उसमें से हम क्या करेंगे, जो हमारे रिनोवेशन के, डेवलपमेंट के और इंप्रूवमेंट के लिए जो हमें कॉस्ट रिक्वायर्ड होगा उसे हम उसमें से डिडक्ट कर देंगे। जो हमारे एक्सपेंसेस हो गए उसको हम उसमें से डिडक्ट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगी, नेट इनकम। अब जो हमारी नेट इनकम आई उसमें हम किसका मल्टीप्लाई करेंगे, डायरेक्टली ईयर परचेस का। जैसे हम उसमें नेट इनकम में ईयर परचेस का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, Valuation उस प्रॉपर्टी का, जिसे हम क्या बोल सकते हैं, कैपिटलाइज वैल्यू। तो इस टाइप से इस मेथड की हेल्प से हम Valuation डिटरमाइन करते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया इस मेथड में Valuation कैसे निकालेंगे। जब भी हमारी कोई प्रॉपर्टी जिसका साइज बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और वो अंडर डेवलप स्टेज में या उसमें कोई इंप्रूवमेंट या डेवलपमेंट चल रहा है, तो हम क्या करते हैं, उस लैंड को कुछ स्मॉल साइजेस ऑफ प्लॉट में कट आउट करते हैं और उसमें प्लॉट को कट आउट करने के बाद उन प्लॉट का सेलिंग प्राइस हम निकालते हैं। अब उस लैंड के अंदर जो रोड पार्क्स आएंगे उनके डेवलपमेंट के लिए जो हमें अमाउंट रिक्वायर्ड होगा उस अमाउंट को हम क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस में से डिडक्ट करेंगे, जिससे हमें मिलेगी नेट इनकम। और उस नेट इनकम में हम क्या करेंगे, ईयर परचेस का मल्टीप्लाई, जिससे हमें क्या मिल जाएगा, उस प्रॉपर्टी का Valuation. तो ये आपको Development Method of Valuation समझ में आ गई। अब इसके बाद आती है सबसे इंपॉर्टेंट मेथड जिसे हम बोलते हैं Depreciation Method of Valuation, क्योंकि मैक्सिमम आपको यही मेथड देखने मिलेगी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में, जहाँ पे आपको Valuation निकालने का बोला होगा और कौन सी मेथड बोली होगी, Depreciation मेथड, उसकी हेल्प से ही आपको Valuation निकालने के लिए बोला जाएगा। तो अब इस मेथड को जरा अच्छे से समझना क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है, Depreciation Method of Valuation. तो अब हम Depreciation Method of Valuation समझ लेते हैं। तो इस मेथड में हम करते क्या है, जिस भी बिल्डिंग के लिए हमें Valuation कैलकुलेट करना है उस बिल्डिंग को हम मेनली फोर पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। अब वो फोर पार्ट्स कौन कौन से होंगे, वॉल्स हो गया, roof, floor, door and windows. अब हम इन चार पार्ट्स में बिल्डिंग को डिवाइड कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, इन चारों पार्ट्स का हम कॉस्ट कैलकुलेट करेंगे और वो कॉस्ट हम किसके बेसिस पे कैलकुलेट करेंगे, जो हमारे प्रेजेंट डे में जो रेट चल रहा है उनके लिए, उनके बेसिस पे हम उनका कॉस्ट कैलकुलेट करेंगे। चाहे वो विंडोज कितनी भी पुरानी हो, हम कॉस्ट उसका किसके बेसिस पे कैलकुलेट करेंगे, जो प्रेजेंट टाइम में उनका रेट है उसके बेसिस पे हम उसका कॉस्ट कैलकुलेट करेंगे। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारी वॉल्स है, रूफ है, फ्लोर है, विंडोज है, डोर है, उनकी हम एज फाइंड आउट करेंगे और उनकी जैसे हम एज फाइंड आउट कर लेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे, उन सारी वैल्यू को हम इस फार्मूले में पुटअप कर देंगे। और जैसे हम इस फार्मूले में पुटअप करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, Depreciation, और उसके बेसिस पे हमें क्या मिल जाएगा, उस प्रॉपर्टी का Valuation. तो ये आपको समझ में आ गई वाली मेथड में हम करते क्या है, जो हमारी प्रॉपर्टी है उसे हम फोर पार्ट में डिवाइड करेंगे, wall, roof, floor, door and windows. ये सिर्फ बोलने के लिए हम क्या करते हैं, उस बिल्डिंग का हम डायरेक्टली प्रेजेंट डे में जो रेट चल रहा है उसके बेसिस पे हम उसका पूरा एक्चुअल कॉस्ट निकालते हैं और बाद में हम क्या करते हैं, उस प्रॉपर्टी की हम एज कैलकुलेट कर लेते हैं और इस डाटा को हम क्या पुटअप करते हैं इस फार्मूले के अंदर। तो फार्मूला क्या है आपको यहाँ देखने मिल रहा होगा, D is equals to P bracket में hundred minus R D divided by hundred bracket close whole की पावर एन। तो इसमें D, P, N, R D क्या है, ये किसको रिप्रेजेंट करते हैं उन्हें भी हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पे जो डी है कैपिटल डी वो किसको रिप्रेजेंट करता है, Depreciation Cost को, जो कि हम कैलकुलेट करेंगे सारे वैल्यू पुटअप करने के बाद। और यहाँ पे जो कैपिटल पी है वो किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, cost at present market rate, या जो हमने बिल्डिंग को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया है, wall, roof, floor, door and windows, उनका जो ओरिजिनल कॉस्ट है प्रेजेंट टाइम में उसे हम यहाँ पे पुटअप करेंगे। और यहाँ पे जो आपको आर डी देखने मिल रहा है, आर डी के हमारा फिक्स्ड परसेंटेज ऑफ Depreciation. तो ये फिक्स्ड परसेंटेज ऑफ Depreciation किसके बेसिस पे निकाला जाता है, जो हमारी बिल्डिंग का लाइफ स्पान रहेगा उसके बेसिस पे आर डी की वैल्यू निकाली जाती है। तो जो आपको आर डी देखने मिल रहा है उसमें आर क्या है और डी क्या है उन्हें भी हम अलग अलग समझ लेते हैं। तो जो स्मॉल आर है वो क्या रेट है और जो डी है वो क्या Depreciation है, और जो एन है, एन क्या आएगी लाइफ ऑफ बिल्डिंग, यानी जो बिल्डिंग का कितना लाइफ बाद हम उसका Depreciation निकाल रहे हैं यहाँ पे हम उसकी वैल्यू पुटअप करेंगे। तो ये आपको सभी समझ में आ गई।
पी तो हम कैलकुलेट कर रहे हैं, आरडी की वैल्यू कैसे मिलेगी वो किस पे डिपेंड करती है, लाइफ ऑफ बिल्डिंग पे। और आरडी की वैल्यू कैसे डिटरमाइन करते हैं वो भी मैं आपको आगे एक्सप्लेन करता हूँ। और एन क्या है, कितने ईयर्स बाद हम उसका Depreciation निकालना चाहते हैं। तो ये आपको सभी समझ में आ गया। और Depreciation मेथड क्या थी वो भी आपको समझ में आ गई। सबसे पहले हम बिल्डिंग का क्या निकालेंगे, प्रेजेंट टाइम पे उसका एक्चुअल Cost निकालेंगे, देन उस बिल्डिंग की एज हम कैलकुलेट करेंगे और उस डाटा को हम इस फार्मूले के अंदर पुटअप कर देंगे। तो अब हम समझ लेते हैं कि आरडी की वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जाती है। तो जो आरडी की वैल्यू होती है वो डिपेंड करती है लाइफ ऑफ बिल्डिंग पे। तो जो आरडी की वैल्यू होती है उसका मैंने यहाँ पे एक टेबल बनाया हुआ है, तो हम देख लेते हैं कौन सी लाइफ ऑफ बिल्डिंग के लिए आरडी की वैल्यू क्या होती है। फर्स्ट, अगर बिल्डिंग का लाइफ स्पान हंड्रेड ईयर्स है, यानी सेवेंटी फाइव ईयर्स से लेकर हंड्रेड ईयर्स के बीच में, तो उसके लिए जो आरडी की वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, वन। अगर जिस बिल्डिंग का हमें Valuation करना है उसकी जो लाइफ स्पान है वो कितना है, फिफ्टी ईयर्स से लेकर सेवेंटी फाइव ईयर्स के बीच में, तो उसके लिए जो आरडी की वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, वन पॉइंट थ्री। उसी टाइप से अगर ट्वेंटी फाइव ईयर्स से फिफ्टी ईयर्स के बीच में तो उसके लिए कितना आएगी आरडी की वैल्यू, टू। अगर बिल्डिंग का लाइफ स्पान ट्वेंटी फाइव ईयर्स है तो उसके लिए आरडी की वैल्यू कितनी आएगी, फोर। और अगर बिल्डिंग का लाइफ स्पान ट्वेंटी ईयर या ट्वेंटी ईयर से कम है तो उसके लिए जो आरडी की वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, फाइव। तो इस टेबल की हेल्प से आपको आरडी की वैल्यू मिल जाएगी, जिसे आपको कहाँ पुट करना है, इस फार्मूले के अंदर। तो ये वैल्यू इनकी याद रखना, मैक्सिमम प्रॉब्लम्स में आपको हंड्रेड ईयर्स ही देखने मिलेगा, तो आपको आरडी की वैल्यू मैक्सिमम वन ही लेके चलनी पड़ेगी। लेकिन अगर आपको किसी प्रॉब्लम में कोई डिफरेंट वैल्यू दी रही है तो उसके लिए आपको ये टेबल याद होना चाहिए या इस टेबल का डाटा आपको पता होना चाहिए। तो ये मेथड आपको समझ में आ गई। और ये सभी करने के बाद भी हमें टोटल Valuation नहीं मिलेगा। टोटल Valuation हमें कब मिलेगा, जब हम उस बिल्डिंग की प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, उसके साथ साथ वो बिल्डिंग कौन से लैंड पे बनी हुई है, उस लैंड का रेट, वाटर सप्लाई का रेट, इलेक्ट्रिसिटी, सैनिटरी फिटिंग्स, इन सभी का रेट भी उसके अंदर हम इंक्लूड करेंगे। तो जब जाके हमें क्या मिलेगा, उस प्रॉपर्टी का टोटल Valuation। तो आपको समझ में आ गया Depreciation मेथड से हम Valuation कैसे निकालते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, जो हमारी सिक्स मेथड थी Valuation की, उन सिक्स मेथड को हम एक बार ब्रीफली समझ लेते हैं, जिससे कि आपको ये सारी मेथड और अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो सबसे फर्स्ट मेथड थी हमारी rental method of valuation। ये मेथड का यूज हम कब करते हैं, जब हमारी प्रॉपर्टी का हमें रेंट नोन हो या हम उस रेंट को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, जो हमारी प्रॉपर्टी का ग्रॉस रेंट रहेगा उसमें से हम आउटगोइंग्स को डिडक्ट करेंगे, उससे हमें मिलेगी नेट इनकम। नेट इनकम में हम किसका मल्टीप्लाई करेंगे, ईयर परचेस का, जिससे हमें मिल जाएगा उस प्रॉपर्टी का Valuation। नेक्स्ट मेथड कौन सी थी, direct comparison of capital value. तो इस मेथड का यूज हम कब करते हैं, जब हमें हमारी प्रॉपर्टी का रेंट नहीं पता हो, तो हम क्या करते हैं, उस प्रॉपर्टी की जो सिमिलर प्रॉपर्टी होगी उसी लोकेलिटी में, तो हम क्या करेंगे, उस प्रॉपर्टी की Capital Value को Valuation करने वाली प्रॉपर्टी से हम कंपेयर करेंगे और उसके बेसिस पे हम उस प्रॉपर्टी का Valuation करेंगे। नेक्स्ट थी हमारी valuation based on profit। तो इस मेथड का यूज हम कब करते हैं, जब हमारा कोई बिगर स्ट्रक्चर हो, जैसे होटल, मॉल, इनके लिए हम करते हैं इस मेथड का यूज। और इसके अंदर हम क्या करते हैं, जिस बिल्डिंग का हमें Valuation करना है उस बिल्डिंग की जितनी भी ग्रॉस इनकम रहेगी उसे हम डिटरमाइन करेंगे और उसमें से एक्सपेंसेस, आउटगोइंग्स, इन सभी को हम डिडक्ट करेंगे। उसके बाद हमें क्या मिलेगी, नेट इनकम। उस नेट इनकम में हम किसका मल्टीप्लाई करेंगे, ईयर परचेस का, जिससे हमें मिल जाएगा उस प्रॉपर्टी का Valuation। लेकिन इस मेथड में कई बार क्या होता है, जो हमें Valuation का अमाउंट मिलता है वो कई बार ज्यादा भी आ सकता है उस बिल्डिंग के ओरिजिनल कंस्ट्रक्शन Cost से।
इसके बाद नेक्स्ट मेथड कौन सी थी, valuation based on cost. इसमें हम क्या करते हैं, जिस प्रॉपर्टी का हमें Valuation करना है उस प्रॉपर्टी की एक्चुअल Cost, कंस्ट्रक्शन Cost या उस प्रॉपर्टी का जो वैल्यू है उसमें हम क्या करते हैं, Depreciation और ऑब्सोलेसेंस को अप्लाई करते हैं और उसके बेसिस पे हम उसका Valuation निकाल लेते हैं। नेक्स्ट थी हमारी Development Method of Valuation. तो इस मेथड को हम कब अप्लाई करते हैं, जब हमारी कोई प्रॉपर्टी है वो अंडर डेवलप स्टेज में है या पार्शियली डेवलप हो चुकी है, तो उस टाइम पे हम इस मेथड का यूज करते हैं। और इस मेथड में होता क्या है, जो हमारा लैंड है उसकी साइज बहुत बड़ी होती है। जब भी हम इस मेथड का यूज करेंगे और उस बहुत बड़ी साइज वाले लैंड में हम करते क्या है, स्मॉल साइजेस के कुछ प्लॉट कटआउट करते हैं। अब हम वहाँ पे प्लॉट कटआउट करेंगे तो वहाँ पे हमें रोड भी प्रोवाइड करने पड़ेंगे। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे प्लॉट है उनकी हम सेलिंग प्राइस कैलकुलेट करेंगे और उसमें से हम क्या करेंगे, जो रोड है, पार्क और जो हम डेवलपमेंट के लिए खर्चा करेंगे उसमें हम क्या करेंगे, जो सेलिंग प्राइस आई उसमें से हम डिडक्ट कर देंगे और जिससे हमें क्या मिलेगी, नेट इनकम। अब नेट इनकम में हम क्या करेंगे, ईयर परचेस का मल्टीप्लाई करेंगे, जिससे हमें क्या मिल जाएगी, उस प्रॉपर्टी का Valuation. अब नेक्स्ट थी इसके बाद हमारी Depreciation मेथड। तो Depreciation मेथड में हम क्या करते थे, जो हमारी बिल्डिंग है उसको मेनली फोर पार्ट्स में डिवाइड करते हैं और उनका प्रेजेंट टाइम पे जो रेट चल रहा है मार्केट रेट, उसके बेसिस पे हम उसका ओरिजिनल Cost निकालते हैं। अब ओरिजिनल Cost निकालने के बाद हम क्या करते हैं, जो हमारी बिल्डिंग है वो कितनी पुरानी है उसकी एज को हम फाइंड आउट करते हैं और उसके बाद हम क्या करते हैं, ये सारा डाटा कैलकुलेट करने के बाद उसे हम इस इक्वेशन के अंदर या इस फार्मूले के अंदर पुटअप कर देते हैं। और यहाँ पे जो आर डी है, आर डी की वैल्यू कहाँ से मिलती है हमें, इस टेबल से। तो इस टाइप से हमें क्या मिल जाता है, उस प्रॉपर्टी का Valuation. तो ये आपको सारी मेथड समझ में आ गई Valuation की। अब जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बोला था कि अगर आपको ईयर परचेस नहीं गिवन होगा तो आप उसे कैसे कैलकुलेट करोगे वो भी हम समझ लेते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको ईयर परचेस नहीं गिवन होगा तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे वो भी थोड़ा अच्छे से समझना। तो अगर आपको ईयर परचेस नहीं गिवन है तो उसे हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो अगर आपको क्वेश्चन में ईयर परचेस नहीं गिवन होगा तो उसके साथ आपको क्या गिवन होगा, coefficient of sinking fund and कुछ इंटरेस्ट गिवन होगा कैपिटल अमाउंट पे। तो उनके बेसिस पे हम क्या कर सकते हैं, ईयर परचेस कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ईयर परचेस कैलकुलेट करने का फार्मूला क्या बनता है, year purchase is equals to one upon में आईपी प्लस आईसी। तो यहाँ पे आईपी और आईसी क्या है उन्हें भी हम समझ लेते हैं। तो आईपी क्या होता है, rate of interest on capital income. जो आपकी कैपिटल इनकम होगी उस पर आपको कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन होगा, उसकी वैल्यू आपको यहाँ पुटअप करनी है। और आईसी, तो आईसी तो आपको गिवन नहीं होगा, आईसी को क्या करना पड़ता है, कैलकुलेट करना पड़ता है। आईसी क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ सिंकिंग फंड। तो जो कोफिशिएंट ऑफ सिंकिंग फंड है वो कैसे कैलकुलेट करते हैं हम, जो हमारा सिंकिंग फंड अमाउंट रहेगा उस पर कोई suitable rate of interest given होगा, उसके बेसिस पे हम क्या करते हैं, आईसी कैलकुलेट करते हैं। तो जो आईसी होता है उसे कैलकुलेट करने का फार्मूला क्या होता है, IC is equals to I upon में ब्रैकेट के अंदर one plus I bracket close whole की पावर एन माइनस वन। तो यहाँ पे आई की जगह हमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन होगा सिंकिंग फंड के लिए उसे यहाँ पे हमें पुटअप करना है, उससे हमें क्या मिल जाएगा, आईसी। जैसे हमें आईसी और आईपी मिल जाएगा उसे हमें यहाँ पुटअप करना है, जिससे हमें क्या मिल जाएगा, ईयर परचेस। तो ईयर परचेस का ये वाला फार्मूला ध्यान रखना अगर आपको ईयर परचेस नहीं गिवन है न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में, तब हम इस फार्मूले की हेल्प से ईयर परचेस कैलकुलेट करते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया ईयर परचेस कैसे कैलकुलेट करते हैं और हमारी जो Valuation होता है उसकी कौन कौन सी मेथड होती है और एवरी मेथड का क्या प्रोसीजर होता है Valuation कैलकुलेट करने के लिए, वो भी मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छे से समझ में आई है। तो अगर वीडियो आपको अच्छे से समझ में आई है और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को जरूर लाइक करना। साथ ही इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट हो तो आप उसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करना ताकि उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का आइकन प्रेस कर देना, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखना। Thank you so much.